Hello friends, welcome my YouTube channel. मैं संपत सिंह आज आपके लिए लेके आया हूं और वो है पैराथायराइड ग्रंथि। तो हम अंतःस्रावी ग्रंथियों में सेकंड ग्रंथि पढ़ रहे हैं, कौन सी? पैराथायराइड ग्रंथि। इससे पहले हमने थायराइड ग्रंथि के बारे में वीडियो बनाया है, तो वो वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा, तो वो भी आप देख लेना। उसके बाद सेकंड जो ग्रंथि हम ले रहे हैं वो है पैराथायराइड ग्रंथि। ये कैसी ग्रंथि है? ये आपकी अंतःस्रावी ग्रंथि है, यानी एंडोक्राइन ग्लैंड है। यानी ये जो अपना रासायनिक पदार्थ जो इनका होता है, जिसको हार्मोन कहते हैं, वो सीधा किस में डाला जाता है? रक्त में डाला जाता है और वहाँ से वो टारगेट अंग तक पहुँच जाता है। तो इनके पास अपनी खुद की कोई नलिकाएं नहीं है अपने हार्मोन को छोड़ने के लिए, इसलिए अंतःस्रावी ग्रंथियों को नलिका विहीन ग्रंथियां भी कहते हैं। तो हमने पहले पैराथायराइड के बारे में बताया, सॉरी थायराइड के बारे में बताया, वो वीडियो आप देख लेना। और आज हम पैराथायराइड के बारे में चर्चा करेंगे, जानकारी लेंगे। तो ये जो एंडोक्राइन ग्लैंड है, अंतःस्रावी ग्रंथि है, पैराथायराइड ग्रंथि है। तो पहली बात आती है, इसको हिंदी में क्या कहते हैं या इसका अन्य नाम या उपनाम क्या है और किस नाम से आपको ये मिल सकती है। कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको एग्जाम में इनसे जुड़े हुए मिल सकते हैं, तो अंत तक हमारे साथ बने रहिए। तो इसको कहते हैं परावटु, परावटु ग्रंथि। अवटु होती है आपकी थायराइड और परावटु होती है आपकी पैराथायराइड ग्रंथि। दूसरा नाम आता है इसका जो रासायनिक जो पदार्थ है, जिसको क्या कहा जाता है, हार्मोन या हार्मोन कहा जाता है, वो उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है पैराथार्मोन। पैराथार्मोन तो नाम से जुड़ा हुआ है पैराथायराइड से पैराथार्मोन जो हार्मोन है उसका सिक्रेशन किया जाता है। नेक्स्ट बात आती है इसकी हमारे शरीर में स्थिति यानी लोकेशन कहाँ है, यह हमारे शरीर में हमको कहाँ मिलेगी। तो यह मिलेगी जहाँ थायराइड है वहीं पैराथायराइड होती है, यानी ये भी कहाँ पाई जाती है, गले में पाई जाती है। जो थायराइड जो ग्रंथि होती है उसके इस प्रकार दो पिंड होते हैं, दो लूब होती है, इस प्रकार दो पालियों की बनी होती है, वो एच आकार तितली का आकार की होती है। तो जो थायराइड ग्रंथि होती है उसी में ये पाई जाती है। उसके जो ये दो पिंड है, जैसे मान लो एक पिंड ये है, एक पिंड ये है, तो प्रत्येक पिंड में ये पाई जाती है। कितनी कितनी? दो दो, यानी इस पिंड में एक यहाँ हो गई, एक यहाँ हो गई, एक यहाँ हो गई, एक यहाँ हो गई। तो ये चारों क्या हो गई आपकी पैराथायराइड ग्रंथि हो गई आपकी।
पैराथायराइड ग्रंथि। तो ये कहाँ मिलेगी आपको? थायराइड जो ग्रंथि है उसके प्रत्येक पिंड के पृष्ठ भाग में, अधर यानी आगे होता है, पृष्ठ यानी पीछे के भाग में, प्रत्येक जो पिंड होता है उसके पृष्ठ भाग में धसी हुई होती है। तो अंदर ये क्या होती है? धसी रहती है। तो कितनी हो गई ये? दो जोड़ी हो गई, एक ये हो गई, हो गई। तो आप कह सकते हो कितनी होती है ये? दो जोड़ी होती है। जो थायराइड जो ग्रंथि होती है उसके प्रत्येक पिंड या जो पाली होती है उसमें उनके चारों कोनों में पृष्ठ सतह में धंसी हुई ये पाई जाती है। और इनका आकार आप देखोगे तो ये जो मसूर होती है, मसूर की दाल, या ये लगभग अंडाकार, या एक बहुत ही मतलब आप ऐसा कह सकते हो सेम के बीज जैसा, मसूर का बीज या अंडाकार या सेम के बीज के लायक ये स्ट्रक्चर होती है और काफ़ी छोटी सी संरचना होती है। तो ये आपको आकार में ऐसे मिल सकती है। आप इसको देखोगे तो आपको जो आकार है उसका मसूर के दाने जैसा या अंडाकार या सेम के बीज यानी गुर्दे के आकार जैसी रचना मिलती है। अब बात करें संख्या की कि कितनी संख्या में, तो ये कितनी है? दो जोड़ी है। तो कितनी हो गई? मानव में ये कितनी पाई जाती है? चार पाई जाती है। तो ये थायराइड के चारों कोनों में ये आपकी चार क्या हो गई? पैराथायराइड हो गई, जो पृष्ठ सतह में अंदर धसी हुई पाई जाती है। तो ये हो गई। नेक्स्ट बात करें इनके रंग की, किसका रंग कैसा होता है। तो ये जो पैराथायराइड जो ग्रंथि होती है उसका रंग आपको मिलेगा लाल, ये लाल रंग की आपको रचना होती है। नेक्स्ट बात करें इसकी जो परिमाप की, यानी इसका जो आकार है वो कितना है, तो यह लगभग छः से लेकर सात मिमी तो क्या होती है, लंबी होती है। और तीन से लेकर आपकी चार मिमी क्या होती है, ये चौड़ी होती है। तो काफ़ी छोटी संरचना होती है। बात करें किसकी, भार की, कि इनका भार या जो वजन है वो कितना मिलेगा, तो वजन इसका बहुत कम है। इसका वजन मिलेगा 0.01 से लेकर 0.03 ग्राम ग्राम। तो इसका वजन आपको बहुत ही कम मिलेगा, बहुत ही छोटी सी रचना है। 0.01 से लेकर 0.03 ग्राम की रचना होती है, लाल रंग की होती है, संख्या में चार होती है, दो जोड़ी होती है, छोटी सी अंडाकार, छः से सात मिमी लंबी और तीन से चार मिमी जो है चौड़ी, और गले में जो आपकी थायराइड ग्रंथि उसके प्रत्येक पिंड में उनके चारों जो कोनों में जो पृष्ठ सतह में ये धसी हुई पाई जाती है और इसके द्वारा जो सिक्रेट जो हार्मोन किया जाता है, जो रासायनिक पदार्थ होता है वो पैराथार्मोन होता है और इसको हिंदी में आप परावटु भी कह सकते हो। तो ये इसकी थोड़ी सी क्या होगी संरचना के बारे में इसका थोड़ा इन्फॉर्मेशन हो गया, बेसिक सी जानकारी जिसमें से जुड़े हुए कई सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। तो पहली बात तो ये हो गई। अब एक बात और इम्पोर्टेंट है, वो ध्यान रखना आप, ये जो हार्मोन है कौन सा, पैराथार्मोन, इसको एक नाम दिया गया है, इसको कहते हैं कोलिप का हार्मोन, कोलिप का हार्मोन। तो आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, कोलिप का हार्मोन किसे कहा जाता है, पैराथार्मोन को कोलिप का हार्मोन की संज्ञा दी गई है, तो इसको कोलिप का हार्मोन भी कहते हैं। क्या कहते हैं, कोलिप, कोलिप का हार्मोन भी इसको कहते हैं। ओके, नेक्स्ट बात आती है कि ये जो कोलिप का हार्मोन है, जो पैराथार्मोन है, इसके कार्य क्या है, ये हमारे शरीर में क्या काम करता है। तो इस हार्मोन का जो मुख्य काम होता है वो ये होता है, जो हमारा जो रुधिर होता है, ब्लड होता है, रुधिर में फॉस्फेट और कैल्शियम सी ए जो आपका होता है, आयनों का नियमन करना या नियंत्रण करना। तो इसका काम क्या होता है, रुधिर में फॉस्फेट और कैल्शियम आयनों का क्या करना, नियमन करना या नियंत्रण करना। तो रुधिर के अंदर जो कैल्शियम की जो मात्रा का जो नियमन है वो कौन सा हार्मोन करता है, पैराथार्मोन करता है। जैसे रुधिर के अंदर इन जो आपका ग्लूकोज का जो नियमन का काम है वो इंसुलिन का होता है, जो अग्नाशय ग्रंथि छोड़ती है तो वो ग्लूकोज का नियमन करता है। इसी प्रकार जो पैराथार्मोन है वो रुधिर में कैल्शियम और फॉस्फेट जो आयनों का नियमन करता है, उन पर नियंत्रण रखता है। तो ये क्या करता है, ये हार्मोन जो ये क्या करता है, फॉस्फेट, ये जो आपका फॉस्फेट आयन है, फॉस्फेट जो आयन है या फॉस्फेट आयन के उत्सर्जन में तो क्या करता है, ये वृद्धि करता है। उत्सर्जन में तो क्या करेगा, ये वृद्धि। तो फॉस्फेट आयनों के उत्सर्जन में तो वृद्धि करता है, और आपका जो कैल्शियम है, कैल्शियम या कैल्शियम जो आयन है उनके पुनरावशोषण में वृद्धि। तो ये कैल्शियम को क्या करता है, आंत्र से हमारी जो आंतें और जो वृक्क यानी जो किडनी है उससे क्या करता है, पुनरावशोषण करता है या पुनः अवशोषण करता है, या पुनः अवशोषण में क्या करता है, वृद्धि करता है, उसको पुनरावशोषण को ये क्या करता है, बढ़ाता है। तो किडनी में जो वृक्क में जो चला गया है उसको अभी पुनः वहाँ से अवशोषण कर लिया जाता है इस हार्मोन की मौजूदगी में, उपस्थिति में, और आंत्र से भी जो कैल्शियम है उसका अवशोषण किया जाता है। तो इसके अवशोषण में तो की जाती है वृद्धि और फॉस्फेट आयनों के उत्सर्जन में की जाती है वृद्धि। तो उनके तो उत्सर्-, फॉस्फेट आयन के तो उत्सर्जन में वृद्धि और कैल्शियम आयनों के पुनरावशोषण में वृद्धि किस हार्मोन द्वारा की जाती है, पैराथार्मोन द्वारा की जाती है। इसके अलावा और इसके क्या काम है, पेशीय संकुचन, पेशियों का संकुचन में यह मदद करता है हार्मोन। तो पेशियों का सिकुड़ना और फैलना में इस हार्मोन की काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो पेशियों के संकुचन और सिकुड़न में, तो पेशीय संकुचन में मदद करता है और तंत्रिका आवेग में मदद करता है। तंत्रिका आवेग, तो तंत्रिका आवेग, पेशीय संकुचन और कैल्शियम आयनों का वृक्क और आंत्र से पुनरावशोषण में वृद्धि, फॉस्फेट आयनों के उत्सर्जन में वृद्धि, और ये रुधिर में फॉस्फेट और कैल्शियम आयनों का क्या करता है, नियमन करता है, नियंत्रण करता है हार्मोन। इसके अलावा रक्त का थक्का जमाने में भी मदद करता है, रक्त का थक्का बनाने में, में मदद करता है ये हार्मोन। इसके अलावा और इसका एक काम होता है विटामिन डी, विटामिन डी का निर्माण करके अस्थियों का निर्माण करता है, अस्थियों का निर्माण में ये मदद करता है, निर्माण में इसका योगदान होता है। तो जो विटामिन डी है उसके साथ मिलकर या जो कैल्शियम उसके साथ अटैच होकर अस्थियों का निर्माण जो करने में या अस्थियों तक कैल्शियम को पहुंचाने का काम किसका होता है, पैराथार्मोन का होता है। इसीलिए वो कैल्शियम खींचकर आपके अस्थियों में चला जाता है, वहाँ डिपॉजिट हो जाता है और अस्थियों का निर्माण होता है, अस्थियाँ मजबूत होती है। तो आपकी जो अस्थियाँ, जो हड्डियाँ होती है, जो दांत होते हैं, वो मोस्टली कैल्शियम के बने होते हैं, कैल्शियम और फॉस्फेट के ही। अगर इसकी कमी होती है ना तो या आपकी हड्डियाँ, दांत वगैरह ख़राब हो सकते हैं, या जो आपकी पेशियों के जो संकुचन और जो सिकुड़न या जो प्रसार है वो क्रिया बाधित होती है, जिससे गले की जो पेशियाँ वो ज़्यादा सिकुड़ती है, जिससे सांस रुकने से व्यक्ति की मृत्यु तक हो सकती है इस हार्मोन की वजह से। तो ये पेशियों के संकुचन को बढ़ाता है, अनायास उसमें वृद्धि कर सकता है। तो ये क्या है, जब गले की पेशियां सिकुड़ती है तो सांस रुकने से मृत्यु भी हो सकती है। तो ये क्या करता है, विटामिन डी का निर्माण करके अस्थियों के निर्माण में काफ़ी अपना ये जो है योगदान देता है। तो ये विटामिन डी का निर्माण कर अस्थि निर्माण में अपना योगदान देता है। तो इतने सारे इसके काम हो गए पैराथार्मोन के। मोस्टली इसका काम हो गया रुधिर में फॉस्फेट और कैल्शियम आयनों का नियमन करना, पेशी संकुचन में और पेशियों का सिकुड़ना फैलना और तंत्रिका आवेग संचरण, विटामिन डी के साथ मिलकर अस्थियों का निर्माण या उनका निर्माण, और जो कैल्शियम का अवशोषण बढ़ाना, हड्डियों की ओर ले जाना उसको, और रक्त का थक्का जमाना, ये सब जो कार्य है या फॉस्फेट का उत्सर्जन है, कैल्शियम का पुनरावशोषण है, वो सारा काम पैराथार्मोन के द्वारा किया जाता है। तो ये हो गए इसके कई सारे कार्य। अब बात आती है इससे संबंधित कोई प्रॉब्लम या रोग क्या हो सकते हैं। तो या तो होता है इसका अतिस्राव या होता है अल्पस्राव। अतिस्राव जब ज़्यादा सिक्रेशन हार्मोन का हो जाता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में हार्मोन सिक्रेट होने लग जाता है, या अल्प स्राव, अल्प सिक्रेशन। तो अगर अल्प सिक्रेशन होगा तो क्या हो जाएगा, हार्मोन की कमी। कहने का मतलब हार्मोन की जब कमी होती है तो क्या होता है, और अतिस्राव यानी हार्मोन की अधिकता होता है, होती है तो क्या होता है, तो कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। अल्प स्राव जो होता है उसको कहते हैं hypocalcemic, hypocalcemic tetany. अल्प जो स्त्राव हो रहा है कैल्शियम का, सॉरी पैराथार्मोन का, तो उसको क्या कहा, कहा जाता है, हाइपोकैल्सीमिक आपकी टिटेनी कहा जाता है, या इसको टिटेनी भी नाम सुना होगा आपने, सिर्फ टिटेनी या hypocalcemic tetany. हाइपो का मतलब है अल्प और हाइपर आ जाए तो अति, तो hypocalcemic tetany नामक रोग हो जाता है। इसमें क्या होता है, जब अल्प स्त्राव होता है, हार्मोन की कमी हो जाती है, तो क्या होता है, जो फॉस्फेट होता है, फॉस्फेट जो आयन होता है उनमें तो में तो क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है, ब्लड में ये बढ़ जाते हैं। फॉस्फेट आयनों में तो क्या हो जाती है, वृद्धि, और जो कैल्शियम होता है या जो कैल्शियम आयन है उनमें क्या हो जाती है, उनमें हो जाती है कमी। तो कैल्शियम की कमी ब्लड में हो जाती है और फॉस्फेट आयनों में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है, जिसको क्या कहते हैं, hypocalcemic tetany कहते हैं। और जिससे क्या होता है कि जब इसकी कमी होती है ब्लड के अंदर, कैल्शियम का नियमन सही से नहीं होता है क्योंकि सिक्रेशन कम हो रहा है, जिससे जो पेशियों का जो संकुचन है, पेशी संकुचन और तंत्रिका जो आवेग है, तंत्रिका आवेग उनमें क्या होती है, अनायास अचानक ही क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। तो पेशी संकुचन और तंत्रिका आवेग में अनायास वृद्धि हो जाती है, जिससे क्या होता है, व्यक्ति को ऐंठन और जकड़न, ऐंठन और जकड़न के क्या पड़ते हैं, दौरे पड़ते हैं। तो बात आपके समझ में आ गई होगी, जब हार्मोन की कमी होती है, अल्प सिक्रेशन होता है हार्मोन का, तो हाइपोकैल्शियमिक टिटनी नामक रोग हो जाता है, जिसमें क्या होता है, फास्फेट जो आयन होते हैं उनमें तो वृद्धि हो जाती है और जो कैल्शियम होता है उसमें हो जाती है कमी, जिससे क्या होता है, जो पेशियों का जो संकुचन है वो अनायास ही बढ़ जाता है और तंत्रिका आवेग भी बढ़ जाता है। तो जिससे क्या होता है, पेशियों में मतलब सिकुड़न होती है, अकड़न होती है, जिससे क्या होती है, ऐंठन और जकड़न के शरीर में क्या पड़ते हैं, दौरे पड़ते हैं, जिसको हाइपोकैल्शियमिक टिटेनी के नाम से जाना जाता है। तो इसमें ये प्रॉब्लम होती है। अगर हो जाए अतिस्राव तो उसको कहते हैं हाइपर, hypercalcemia, hypercalcemia नामक रोग हो जाता है, hypercalcemia नामक रोग हो जाता है। तो यहाँ जब ज़्यादा सिक्रेशन किया जाता है हार्मोन का, तब क्या होता है, जो हमारी हड्डियाँ हैं और हड्डियों में जो हमारा जो कैल्शियम डिपॉजिट है वो यहाँ हड्डियों से निकलता है और उसको यहाँ से हड्डियों का विघटन होकर, मतलब कैल्शियम का हड्डियों से विघटन होता है और वो कहाँ डाल दिया जाता है, रक्त में डाल दिया जाता है। तो जब अति सिक्रेशन होता है, अधिकता होती है, तो उसको क्या कहते हैं, hypercalcemia के नाम से उसको जाना जाता है। तो हड्डियों में जो डिपॉजिट जो कैल्शियम है उसका विघटन होना शुरू होता है और वो विघटित होकर ब्लड में मिलना शुरू हो जाता है, जिससे क्या होता है, हड्डियों से जब कैल्शियम यहाँ से निकलना शुरू हो जाता है, विघटन शुरू हो जाता है, तो हड्डियाँ कोमल, भंगुर और खोखली हो जाती है और वो जल्दी से टूटने की उसमें संभावना रहती है। और ऐसी स्थिति को जो रोग को नाम दिया गया है उसको दिया है osteoporosis. उस रोग को क्या कहते हैं, osteoporosis नाम से उस रोग को जाना जाता है। क्या हुआ, hypercalcemia यानी अति सिक्रेशन हुआ पैराथार्मोन का, जिससे हड्डियों के साथ जो कैल्शियम था उसका विघटन हुआ और वो ब्लड में घुलने लग गया, जिससे हड्डियां कोमल, खट, आपकी भंगूर और छिद्रित हो गई, छिद्र पड़ गए उसको, जिसको osteoporosis के नाम से जाना जाता है। तो osteoporosis नामक रोग हो जाता है पैराथार्मोन की अधिकता से। तो तो बात आपके समझ में आ गई होगी क्या होता है। तो अगर अल्प स्त्राव हुआ, हार्मोन की कमी हुई तो हाइपोकैल्सिमिक टिटनी नामक प्रॉब्लम हो जाएगी, जिसमें क्या होती है, जो फॉस्फेट की जो मात्रा है उसमें तो हो जाती है वृद्धि, और जो कैल्शियम की जो मात्रा है उसमें हो जाती है कमी, जिससे पेशियां और तंत्रिकाओं में अनायास पेशियां और तंत्रिकाओं में अनायास वृद्धि होती है, जिससे शरीर में ऐंठन और जकड़न के दौरे पड़ने लग जाते हैं, जिसको हाइपोकैल्सिमिक टिटनी कहते हैं। और ये जब तंत्रिकाओं में अकड़न जकड़न ज़्यादा होती है, गले की गले में अगर ऐसा अकड़न जकड़न होने से क्या होता है, दम घुटने से मृत्यु भी हो सकती है टिटनी रोग में। तो इसमें तो ऐसे दौरे पड़ते हैं। और अगर अतिस्राव हो गया, अधिकता हो गई हार्मोन की, तो हाइपर उसको कैल्शियमिया बोलेंगे। और जिससे क्या होता है, जो अस्थियाँ होती है उसका जो कैल्शियम विघटित होकर रक्त में आने लग जाता है, जिससे हड्डियाँ कोमल मतलब छिद्रित, भंगूर और मतलब उनमें छिद्र पड़ जाते हैं, वो कमज़ोर पड़ जाती है क्योंकि कैल्शियम का यहाँ से विघटन हो गया, जिसको क्या कहते हैं, ओस्टियोपोरोसिस, जो हम कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, osteoporosis, osteoporosis, osteoporosis के नाम से उसको जाना जाता है। तो ये इससे प्रॉब्लम होती है अधिकता से और कमी से। और एक बात और बता दूं मैं आपको इसके बारे में, और वो है अगर प्लाज्मा में कैल्शियम का स्तर बढ़ जाता है, किसमें, प्लाज्मा में, अगर प्लाज्मा में कैल्शियम का स्तर बढ़ जाता है, कैल्शियम का स्तर बढ़ जाता है तो क्या होता है, कई बार प्लाज्मा में जो कैल्शियम का स्तर बढ़ जाता है, प्लाज्मा आपका रक्त का एक भाग ही है, तो अगर प्लाज्मा में कैल्शियम का स्तर बढ़ जाता है तो उससे क्या होता है, इससे क्या होता है कि व्यक्ति को जो है बार बार मूत्र त्यागता है, मूत्र त्यागने की जो प्रवृत्ति है वो बढ़ जाती है, मूत्र त्यागने की प्रवृत्ति बढ़ जाती है, जिससे क्या होती है, व्यक्ति को जो प्यास है वो क्या लगती है, ज़्यादा लगती है, और भूख में आ जाती है कमी और एक सरदर्द सा बना रहता है। तो ऐसा होने से क्या होता है, प्लाज्मा में जो कैल्शियम का स्तर बढ़ता है तो मूत्र व्यक्ति ज़्यादा त्यागता है, और क्योंकि मूत्र ज़्यादा त्यागेगा तो प्यास भी बढ़ जाएगी, भूख में कमी आ जाएगी, एक सरदर्द सा उसका बना रहेगा। और जिससे क्या होता है, व्यक्ति के जो गुर्दे होते हैं उसमें पथरी हो जाती है, गुर्दे में भी क्या हो जाती है, पथरी हो जाती है। ऐसी स्थिति को कहते हैं संपुटी तंतुमय अस्थि विकृति के नाम से इस चीज़ को जाना जाता है। तो बात आपके समझ में आई होगी, प्लाज्मा में कैल्शियम का स्तर बढ़ने से व्यक्ति बार बार जो मूत्र त्यागने की प्रवृत्ति बढ़ जाती है, प्यास व्यक्ति को बहुत ज़्यादा लगती है, प्यास लगना ज़्यादा हो जाती है, एक शरीर में एक दर्द सा बना रहता है, और जिससे क्या होती है, जो गुर्दे होते हैं, जो किडनी होते हैं, उसमें भी पथरी बन जाती है, और ऐसी स्थितियों को कहते हैं संपुटी तंतुमय अस्थि विकृति के नाम से इस चीज़ को जाना जाता है। तो ये भी किससे होती है प्रॉब्लम, ये भी अति सिक्रेशन से होती है, अति स्त्राव से होती है। यानी जब हार्मोन का अति सिक्रेशन होता है तो आपका जो osteoporosis होता है वो तो होता है, साथ में ये भी कि प्लाज्मा में अगर कैल्शियम का स्तर बढ़ जाता है तो उससे क्या होता है कि जो शरीर के जो कोमल अंग होते हैं उनमें कैल्सिफिकेशन हो जाता है उनमें। तो शरीर के कोमल अंगों में कैल्सिफिकेशन होने के कारण क्या होता है, व्यक्ति को मूत्र त्याग बढ़ जाता है, प्यास बढ़ जाती है, गुर्दे में पथरी हो जाती है, उसको संपुटी तंतु में अस्थि विकृति कहते हैं। क्योंकि शरीर के कोमल अंगों में क्या हो गया, कैल्सिफिकेशन हो गया। अब ये ज़्यादा सिक्रेशन किसके कारण होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो ग्रंथि का आकार है वो बढ़ जाता है और वो हार्मोन का ज़्यादा सिक्रेशन करने लग जाती है। तो इसके इलाज के लिए जो ग्रंथि का जो बढ़ा हुआ भाग है, जो एक्स्ट्रा जो लार्ज जो भाग है, उसको काट कर हटाया जाता है। और अभी हम बात कर रहे थे कि अति अल्प स्त्राव, तो अल्प स्त्राव में क्या हो रहा था, hypercalcemic tetany जो हो रहा था, ये बा, जो बाल्यावस्था होती है तो बाल्यावस्था में अगर हार्मोन की कमी रह गई तो क्या हो जाएगा, कैल्शियम का जो स्तर है वो तो मात्रा तो कम हो जाएगी, फॉस्फेट की मात्रा बढ़ जाएगी, जिसको हमने क्या नाम दिया था, आपकी टिटेनी नाम दिया था। तो ये बाल्यावस्था में अगर हार्मोन की कमी होने से वो जो रोग है वो किस में बदल जाता है, आपका बदल जाता है किसमें, hypocalcemic tetany में बदल जाता है, और ये भी अति सिक्रेशन के कारण होता है। तो ये हो गई हमारी पैराथायराइड ग्रंथि। धन्यवाद।